बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों को कितनी सीटों पर फाइट करने का मौका मिलेगा, ये एक संशय का विषय बना हुआ है। हालाँकि विवाद होने पर जो बिहार सरकार में विशेष सचिव हैं, उनके द्वारा स्पष्ट शब्दों में ये कहा गया कि आरक्षण का लाभ सिर्फ और सिर्फ बिहार के स्थायी निवासियों को मिलेगा। आरक्षण की जब बात आती है तो डोमिसाइल के आधार पर आरक्षण की बात की जाती है, जिसमें जाति के आधार पर और आर्थिक स्थिति के आधार पर संविधान में प्रावधान है। इसी प्रकार से महिलाओं को भी 50% आरक्षण का लाभ दिया जा रहा है, लेकिन वो ना तो जाति के आधार पर है और ना ही आर्थिक स्थिति के आधार पर है, वो लिंग के आधार पर है। तो जो सचिव के द्वारा स्पष्ट किया गया था उसमें ये बातें मेंशन की गई थी कि जो हम आरक्षण का लाभ देंगे वो संवैधानिक कानून के अंतर्गत देंगे, संवैधानिक प्रावधानों के अंतर्गत देंगे। तो संवैधानिक प्रावधान जो होते हैं वो जाति के आधार पर और आर्थिक स्थिति के आधार पर बात करते हैं, ना कि लिंग के आधार पर। अब जो पेपर में खबरें आ रही हैं, जो कि आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे कि 16,000 पदों पर ही दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों को मौका। पिछली जो सिक्स्थ फेज की भर्ती हुई थी उसमें भी 50% महिलाओं को रिजर्वेशन था और उसमें भी अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ नहीं दिया गया था। तो पिछली सिक्स्थ फेज की भर्ती में जो अन्य राज्य की महिलाएँ थीं उनको 50% रिजर्वेशन का लाभ दिया गया था। तो उस हिसाब से ये पूरा एक विवाद हो सकता है कि जब पिछली बार आपने लिंग के आधार पर दिया था तो इस बार महिलाओं को अलग क्यों कर रहे हैं। तो ये निश्चित तौर पर अभी, और ये जो न्यूज़पेपर में खबरें आ रही हैं, ये न्यूज़पेपर हो सकता है अपने हिसाब से खबरों को एक तरीके से जो भी उनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया, हो सकता है अपने द्वारा, इनके द्वारा ये सभी चीज़ें एक तरीके से समझ करके उनको क्या समझ में आया उसके आधार पर लिखा गया। क्योंकि जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया था उनमें स्पेशली महिलाओं के लेकर के जिक्र नहीं किया था कि जो महिलाओं वाली सीट है उस पर अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा या नहीं, लेकिन जो सिक्स्थ फेज की भर्ती थी उसमें 50% का रिजर्वेशन अन्य राज्य की महिलाओं को भी इसका लाभ दिया गया था। तो एक बार जल्दी से पूरे आर्टिकल को पढ़ लेते हैं। देखिए, 16,000 पदों पर ही दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों को मौका। अब ये 16,000 पद कहाँ से आ रहे हैं, तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा, तो इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, टोटल जो सीटें हैं प्राथमिक स्तर के लिए वह उन्यासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस है। अगर राउंड फिगर कर दें तो लगभग अस्सी हज़ार के आसपास। अस्सी हज़ार सीटों में से 50% सीटें कैटेगरी के हिसाब से पूरी तरीके से बिहार के स्थायी निवासी के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित है, जिसमें से ओबीसी, एसटी, एससी और क्षैतिज आरक्षण को मिलाकर के 50% सीटें बनती हैं। इसके अलावा जो 10% ईडब्ल्यूएस का आरक्षण का प्रावधान किया गया है संविधान में, वो अनरिजर्व की सीटों में से किया गया है। तो 50% तो सीटें पहले से रिजर्व हैं और 10% ये मिलाकर के टोटल 60% हो जाती हैं। अब जो 40% सीटें बचती हैं वो ओपन सीटें होती हैं। अब 40% में, 40% में जो अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को फाइट कराना है और जो बिहार सरकार में विशेष सचिव के द्वारा कहा गया वो 40% सीटों को लेकर कहा गया था, उसमें महिलाओं और पुरुषों के बारे में जिक्र नहीं किया गया था। अब ये अपने हिसाब से लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि चूंकि महिलाओं को आरक्षण दिया गया है तो इसलिए ये बिहार के केवल महिलाओं के लिए होगा, लेकिन जो संविधान में आरक्षण का प्रावधान है वो लिंग के आधार पर नहीं है, वो या तो कैटेगरी के आधार पर है या तो आर्थिक स्थिति के आधार पर है। तो ये स्थायी निवासी का महिला या पुरुष होने से कोई लेना देना ही नहीं है। और जो सिक्स्थ फ़ेज़ में भर्ती हुई थी उसमें भी लिंग के आधार पर कोई भी इस प्रकार से भेदभाव नहीं किया गया था दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों के द्वारा। तो इस खबर को आप पूरी तरीके से सच ना मानिएगा जब तक कि कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसके संबंध में जारी नहीं हो जाता, ठीक है। तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा अस्सी हज़ार सीटों में से अगर हम लोग साठ प्रतिशत सीटों को निकाल दें तो आठ छक अड़तालीस, लगभग अड़तालीस हज़ार सीटें जो है वो पूरी तरीके से रिजर्व हैं, जिसमें E W S, O B C, S C, S T का रिजर्वेशन है। बाकी जो बची बत्तीस हज़ार सीटें जो कि चालीस प्रतिशत को रिप्रेजेंट करती हैं, उन्हीं पर अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को फाइट करना है। और चूंकि जो चालीस प्रतिशत सीटें बची हैं उसमें से भी फिफ्टी परसेंट सीटें, उसमें से भी फिफ्टी परसेंट सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व हैं, तो चालीस प्रतिशत सीटें जो कि बत्तीस हज़ार को रिप्रेजेंट करती हैं उसका फिफ्टी परसेंट महिलाओं के लिए निकाल दीजिए तो सोलह हज़ार सीटें मेल कैंडिडेट के लिए बचती हैं। वहीं सोलह हज़ार का आंकड़ा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो इन सोलह हज़ार सीटों पर जो कि मेल अनारक्षित सीटें हैं, इसी पर सभी राज्य के अभ्यर्थियों को फाइट करने के लिए बातें निकल करके आ रही हैं। हालांकि अभी तक ये चीज़ें स्पष्ट नहीं हैं। जो बिहार सरकार में विशेष सचिव के द्वारा भी स्टेटमेंट दिया गया, उन्होंने लिंग के आधार पर जिक्र ही नहीं किया था। उन्होंने सिर्फ ये कहा था कि आरक्षण का जो लाभ है वो सिर्फ बिहार के स्थायी निवासियों को दिया जाएगा। या फिर जो शिक्षा मंत्री जी के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया उनमें भी यही बातें हैं कि जो आरक्षण का लाभ है वो जो बिहार की स्थायी निवासी हैं उनको केवल दिया जाएगा। अब ये आरक्षण का लाभ संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार दिया जाता है और संवैधानिक प्रावधान जाति के आधार पर बात करती है और ईडब्ल्यूएस के आधार पर बात करती है, ना कि लिंग के आधार पर। तो ये चीज़ें कैसे क्लेरिफाई होंगी, निश्चित तौर पर ये थोड़ा सा विवाद कर सकती है आगे जाकर के भविष्य में, क्योंकि सिक्स्थ फेज में इस प्रकार का नियम पहले ही लागू किया जा चुका है। तो ये सभी मामले हैं, आप इस पूरे मामले को किस नजरिए से देखते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।